जैसे आप लोग आज से दो चार साल पहले जिस टाइप के रहे होंगे ना, ये लोग वैसे हैं, या हो सकता है आप अभी भी वैसे हों। आप में से कितने लोगों को दुनिया जहान की बहुत फिक्र रहती है, अपनी फिक्र नहीं रहती है? ऐसा मेरे ख्याल तो कोई होगा नहीं आप में से, नहीं है ना? ठीक। अच्छा, संकोचवश भी, बड़प्पन भी की वजह से हाथ नहीं खड़ा कर पा रहे होंगे कि कहना अच्छा नहीं लगता है, बाकी बात तो यही है। आप में से कितने लोगों को लगता है कि यार यार जिंदगी ठीक से गुजर जाए, बाकी कुछ नहीं रखा इन सब बातों में, अपना जिंदगी ठीक से गुजरनी चाहिए? हाथ खड़ा करो जरा, शर्माओ मत, खुल के हाथ खड़ा करो। जिंदगी बढ़िया गुजरे, कल हो ना हो, बाकी इतना नहीं सोचना चाहिए कि दुनिया में क्या होगा क्या नहीं होगा, इराक में क्या हुआ, सीरिया में क्या हुआ, सारा मैं सोचूंगा तो वो क्या सोचेंगे भाई, छोड़ो ना यार। मुझे इस बात से मतलब है कि मेरी जिंदगी ठीक चल रही है कि नहीं चल रही है। मैं अपने बारे में सोचना, व्यक्ति के बारे में। देखिए आप लोग हाथ खड़ा करें या ना करें, एक आदमी हुआ था जिसका नाम था थॉमस हॉब्स। वो आपकी सारी पोल खोल के जा चुका है पहले ही, और मैंने उसको पढ़ा हुआ है, इसलिए मुझे आपकी स्वीकृति से कोई खास मतलब है नहीं। वो मैं सिर्फ इसलिए करता हूँ कि हाथ खड़ा करेंगे नींद कम हो जाएगी आपकी, थोड़ी सी, थोड़ा अच्छा फील करेंगे। बाकी हॉब्स ने पहले ही बता दिया कि हर व्यक्ति मूलतः स्वार्थी होता है, बाकी सब नाटक होता है। तो हम सब स्वार्थी हैं, ये बात बहुत स्पष्ट रूप में सामने आ चुकी है। हाँ, हमारे स्वार्थ की परिधि अलग-अलग हो सकती है, उसकी परिभाषाएं बहुत सारी हैं। किसी की परिधि व्यापक होती है, किसी की परिधि बहुत सीमित होती है, ये अंतर जरूर होता है। दूसरी बात, व्यक्ति जब जीता है तो वो पूरे जीवन को ध्यान में रख के जीता है या क्षणों में जीता है। आज आपको एक क्षण बढ़िया मिल गया जिंदगी में, आपको लगा कि मजा आ गया यार, आज तो, आज का दिन वसूल हो गया, ऐसा भाव आता ना मन में कभी। दो चार बढ़िया क्षण मिल जाए किसी दिन में, आपको लगता है कि बस आज का दिन तो सही गुजर गया जिंदगी के इतिहास में। और अगर आपको आंख बंद करके कोई ये कहे, मतलब वो आंख बंद नहीं करेगा, आपसे कहें आंख बंद करने के लिए, अभी नहीं, घर में जाके आंख बंद करके सोचना जरा कि आपकी जिंदगी का अब तक का कुल हासिल क्या है। अभी नहीं, लंबी सांस खींच के आंख बंद करके। अब आप पूछेंगे पहले आंख बंद करने के पहले सांस खींचना है, इसमें कोई भी क्रम रख सकते हैं, ठीक। तो लंबी सांस खींच के आंख बंद करके सोचिएगा कि आपके जीवन का अब तक जो भी आपकी उम्र 16 साल 14 साल जो भी उम्र आप लोगों की है, है ना, उस पूरे असली बोल दूं 28-30 जो भी है, तो अभी, अभी तक के आपके जीवन का कुल हासिल या कुल सार क्या है, सोचिएगा जरा इस पर। तो अंततः आप पाएंगे ले दे के 5-6 क्षण याद आएंगे आपको जो इतिहास में दर्ज नहीं हुए हैं।
उन छह आठ क्षणों में से कम से कम तीन तो आपने यत्न पूर्वक इतिहास में दर्ज होने से रोके हुए हैं। कोई अभिलेख नहीं छोड़ा उन क्षणों का। <laughs> दो चार ऐसे सामूहिक क्षण है कि इतिहास में दर्ज हो ही गया, कुछ कर नहीं सकते उसमें। जैसे आपका रिजल्ट आया, आपने जिले में टॉप किया और उसके बाद जिले में धूम मच गई, मंत्री जी आए, ये हुआ वो हुआ, दर्ज हो गया इतिहास में। पर इसको आप उतनी वैल्यू देंगे नहीं जितना उस तीन क्षण को देंगे जो आपने छिपा रखे हैं। खुश हो रहा है, ऐसे ऐसे कर रहा है कि यार आज मेरे जीवन की सही बात हुई। <laughs> अरे देखो, इसको बोलते हैं मुक्त उन्मुक्त हंसी। जब व्यक्ति सारे बाधाओं से हटके, पर्दों से हटके, लोक लाज के संकोच के भय से हटके हंसता है ना, जैसे मीरा बोली थी अपने घर का पर्दा कर ले, मैं बोरन जोगानी, मैं बोरानी, मैं जोगन बोरानी। मैंने बोला मैं बोरन जोगानी। <laughs> मैं, मैं देख रहा था कि आपको याद है कि नहीं है। मैं जोगन बोरानी, कुछ कुछ वैसी मुक्त हंसी इन्होंने हंसी। तो जिंदगी का कुल हासिल, बाकी सब तो वर्णन है, इतिवृत्त है बाकी सब तो जीवन का। जीवन का सार तो वही छह आठ रसात्मक स्थल हैं जो एक दो एक दो सेकंड के लिए हुए होंगे जीवन में आज तक। कुछ अचीवमेंट हुई, कुछ ऐसा आपने रोमांचकारी काम किया जो आपको बड़ा कठिन लगता था पर आपने कर दिया सफलतापूर्वक। सफलतापूर्वक किया इसलिए आप यहाँ बैठे हैं, वरना यहाँ नहीं होते, सीधी सी बात है। यूपीएससी की तैयारी तो होती रहती है, इसीलिए कहा गया सुबह होती है शाम होती है, जिंदगी यूं ही तमाम होती है। पर उसमें हासिल क्या है? हासिल है वो एक क्षण जब किसी ने आपसे पूछा इसका उत्तर आता है, आपने कहा हाँ आता है, और उसने कहा कॉफी पे चले। वो जो क्षण है ना, असली हासिल वही क्षण है, कॉफी नहीं। उस एक क्षण में जो खुशी हुई वो खुशी, वो हासिल है जिंदगी का। इसलिए जिंदगी अंततः कुछ क्षणों का इतिहास है। ये प्रयोगवाद के लोग मानते हैं, क्षणवादी लोग हैं। तो इनके जो प्रेरणा स्रोत हैं उस समय का ऐसा माहौल क्या था, देखिए उन्नीस सौ तैंतालीस की कविता है। इनके प्रेरणा स्रोत पर एक प्रश्न यूपीएससी पूछ चुका है, एग्जैक्टली यही प्रश्न पूछ चुका है, इसलिए इसको देखना जरूरी है। आरोप यह है कि प्रयोगवाद अपने समय की परिस्थितियों से पैदा नहीं हुआ, थोपा हुआ आंदोलन है, विदेशी प्रभाव से पैदा हुआ आंदोलन है। इस आरोप को खारिज करने का तरीका यह है कि हम भारतीय परिस्थितियों से इसका लिंक दिखाएं। थोड़ा सा, थोड़ा लिंक है, थोड़ा नहीं है, दोनों बातें पता होनी चाहिए आपको। पहली बात क्या है, आजादी के बहुत नजदीक हम आ चुके थे। उन्नीस सौ बयालीस में करो या मरो हो चुका था।
उस समय तक भारत के लोगों को यह महसूस होना शुरू हो गया था कि अब आज़ादी मिल ही जाएगी। सेकेंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था, गंभीरता से चल रहा था, और 1943 तक आते आते इस बात का आभास होने लगा था कि अब मामला बहुत दूर तक जाने वाला है नहीं, और ये भी कि अब पराधीन देशों की आज़ादी का मसला भी बहुत लंबा खींचने वाला है नहीं। जब तक आज़ादी नहीं मिलती है तो हम सब एक होकर आज़ादी की बात करते हैं। जैसी ही आज़ादी मिल जाती है या मिलने वाली होती है, उस समय एक इंटरनल कंपटीशन शुरू होता है और हर व्यक्ति चाहता है कि जो आज़ादी मिल रही है उस आज़ादी में मेरी हिस्सेदारी कम ना रह जाए। ये व्यक्तिवाद का उभार बिंदु है। इसलिए 1943 में व्यक्तिवाद का पैदा हो जाना कोई बहुत आश्चर्य की बात नहीं है। और महात्मा गांधी खुद व्यक्तिवाद का समर्थन कर चुके थे। उनका व्यक्तिवाद थोड़ा अलग था, स्वार्थ के सेंस में नहीं था। उनका व्यक्तिवाद इस सेंस में था कि हर व्यक्ति का अपना स्वधर्म है, उसके अनुसार उसको आगे बढ़ना चाहिए, इस सेंस में था। तो पहली बात, उस समय जो व्यक्तिवाद पैदा हुआ वो उस समय के इतिहास से जुड़ने वाली चीज है, हवा में नहीं आ गया था। दूसरी बात, मार्क्सवाद और गांधीवाद से लंबे समय तक जुड़ाव के बाद अब लोग विचारधाराओं से थोड़ा सा परेशान से होने लगे थे। उनको लगता था कि जो व्यावहारिक बात हो वो करें, और व्यावहारिक बात चाहे गांधीवाद में हो चाहे मार्क्सवाद में हो, जो व्यावहारिक है उस तरफ बढ़े। व्यावहारिकता का दर्शन एक ऐसा दर्शन है जो प्रयोगवाद के लोग सामान्यतः स्वीकार करते हैं।